वेलकम टू माई न्यू व्लॉक्स पर स्वाकत है देखिए हमां इम्रान भाई हैं बाग आ चुके हैं यह सब बच्चे आ चुके हैं यह हमां श्वैप भाई भी आ चुके हैं सब यह दूर से हाथ लाओ और आम तोड़ेंगे और यह खुबसूरत लग रहे हैं नहीं लग रह इम्रान चच्चा खुबसूरत लग रहे हैं बच्चो के इम्रान चच्चा की टेंपो तो यह इम्रान भाई हैं और आम देखिए हम लोग तोड़ने आए हैंगे बाग में आए हैं सुल्तान कुछ अपना कुछ बताना चाहूँगे और यह तुम सब्सक्राइब करें कम पर तो घंटा भी दबाते समझें यह हमारे बैठे हुए हैं शाजे मिर्जा हाफिज जी और बाकि यह आपको थोड़ी थोड़ी देर के ऊपर थोड़ी थोड़ी सी अपडेट दिखाते रहेंगे चोटे-चोटे से बच्चे बहुत मेहनत शिद्दतों की कर रहे हैं यह मेहनत यूसुफ यह सब लोग जो हैं दूर दूर से टहले हो देखे लाम लेले के आ रहे हैं तो आज मुआइना करा रहे थे के आम आम जो है तोड़के लाया जाए तो यह देखे दोस्तों अभी हम आपको फिर दिखा रहे हैं आमों का नजारा दोस्तों यह देखे दोनों यह देखिए क्या खुब्सूरती है नामों की और फिर यह लेने जा चुके हैं और यह यूसुफ आए हैं इसमें आम यूसुफ डालिए आपको और यह देखिए मेनत छोटे-छोटे लड़के कैसी करते हैं और जबरदस्त मेनत करते हैं इन बच्चों को इतना तजरूबा न आउसम बहुत ही सुहाना था अब धूप और डैंजर हो चुका है और आम की तयारी हो चुकी है अगर यह आम खाना है कि तो कमेंड में लिख दियेगा तमाम तरीके का आम है यह देखिए श्वैब भाई तोड़ रहे हैं सामने आम और खुपसूरत तरीके से आम सब तरफ आपको जलक रहा होएगा और आम का नजारा दिखाए शुरुआत जो आम की हुई हो देखें यहां पर से हुई है तो हम लोग आम तोड़ रहे हैं और यह हमारे यह अंकल के लड़के आम लेके आए हैं दिखाओ ज़रा सा यूसुप नाम है इनका इनको लोग प्यार से हैं तो जादा से जादा शेयर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करना ना भूलें दोस्तों यहां इमरान भाई पेड़के उपर देखे चाड़ रहे हैं और इनकी कलाकादी वो है कि यह पिछले जनम में थे तो यह बंदर थे तो इस जनम में लपाक ने इ अपना कर्तब दिखा रहे हैं तो दोस्तों अगले जनम में जो यह थे यह इम्रान भाई देखे जो चेरा आपको दिख रहा है अगले जनम में बंदर की शकल में थे तो यह पेड़ की उपर की जो प्रैक्टिस है वो उनकी वही पहले की प्रैक्टिस है और इसी तरीके से बने रहें चैनलर के उपर यह पक्का उठाले बटा यह ला पक्का दिखाए ज़रा इदा लाओ अरान यूसुफ मेरा फैला लिया हूँ दोस्तों यह देखे एक पक्काम अभी पेड़ से बिल्कुल ताजा ताजा तरीन बिल्कुल सुरख निकला है और जो दोस्त कमेंट् छोटा गत्ता पहुचेगा जरूर आज हम लोग छोटा सा एक ब्लॉग बना रहे हैं आम के विशय में ब्लॉग नमबर वन जिसमें कुछ पक्के आम आपको दिखाना चाहेंगे जो आज शुरुआत यहां से हुई है कुछ पक्के आमों की रंग देखिए कितना अच्छा क आमों के ओपर यह काला पन है थोड़ा सा बरसात के वज़े से भी है और अगर तेज बरसात हो जाती तो यह काला पन भी खतम हो जाता आम के उपर से फिलाल आप लोग अगर आम खाएं तो आम खाने के बाद में कोल्डिंग मत पिएं भाई साब क्योंके बहुत ज़्यादा नुक्सान हो सकता है आम खाने के बाद कोल्डिंग बिल्कुल ना पिएं या तो आम खाएं या तो कोल्डिंग पिएं दोनों में से एक चीज एक काम करें दोस्तों इसी वरे से आप लोगों को बता रहे हैं कि जादा सुधादा आमों का मौसम चल ला है तमाम तरीके के फल तो हर साल आदमी खाता है हर चीज खाता है मगर ये जो आम का फल है ये सिप आमों के टैम पे आता है और आमों के टैम खाय जाता है तो ये देखें भर भर के कैरड़ माल आ रहा है और इंजुआए हम लोग कर रहे हैं सब बच्चे भी इंजुआए कर रहे बाग में और बड़ा अच्छा नजारा है बड़ा अच्छा आनंद मिला है और बाकी दोस्तों ये च्छोटा सा मिला ब्लॉक था इसको जादा से जादा शेयर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ना बजाना भूलें द्वाओं में याद रखेगा अपने तो मेरा स्वाद में अगा लाओ फित